हेलो मेरे भाइयों, कैसे हो आप सभी? उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे। आपको बता दें, आज आपके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी, कोस्ट गार्ड में दोस्तों तीन बड़ी भर्ती निकल चुकी हैं आपके लिए। जी मेरे भाइयों, आपने सही सुना, जीडी में और डीबी की और यांत्रिक की। कोस्ट गार्ड में दोस्तों आपके लिए भर्ती आई है और इन भर्ती में कौन-कौन आवेदन कर सकता है, सभी बातें आपको इस वीडियो में बताएंगे। इसमें एलिजिबिलिटी क्या रहने वाली है, एज लिमिट क्या रहने वाला और कब से आवेदन शुरू होने वाले हैं, इसका लास्ट डेट क्या है, ए टू जेड आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं भर्ती को लेकर जानकारी। तो आपको क्या करना, प्लीज़ वीडियो पूरा देखना, हो सके तो लाइक कर देना, इस वीडियो को शेयर कर देना। वीडियो स्टार्ट करते हैं हम बिना किसी देरी के। मेरा नाम राम है, आप भी हैं Gee Study. चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं फटाफट। दोस्तों आज इंडियन कोस्ट गार्ड की भर्ती का नोटिफिकेशन आउट हो चुका है और ये जो भर्ती आई है किन किन पदों की आई है आपको बता दें, नेविक जीडी यानी कि जनरल ड्यूटी और नेविक डीबी यानी कि डोमेस्टिक ब्रांच और यांत्रिक के लिए दोस्तों वैकेंसी आई है इंटेक सेकंड 2021 वाले बैच की। तो ये भर्ती है, इनमें कौन-कौन आवेदन कर सकता है, आप प्लीज़ वीडियो पूरा देखना और ध्यान से देखना। आपको बता दें ये जो ऑनलाइन फॉर्म जो अप्लाई होने वाले हैं 5 जनवरी से दोस्तों अप्लाई होने वाले हैं। क्लियर है आप सभी को दोस्तों, 5 तारीख से आप सभी आवेदन कर सकते हैं इसमें। और कब तक चलेंगे, 19 जनवरी तक दोस्तों फॉर्म चलने वाले हैं। 5 जनवरी से लेके 19 जनवरी तक फॉर्म चलने वाले हैं और जब भी फॉर्म अप्लाई होंगे तो उसके ऊपर हम वीडियो बना देंगे, चिंता ना करें। प्लीज़ आप सभी चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लेना। अब बात करते हैं हम इसमें दोस्तों एलिजिबिलिटी क्या है यानी क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए, तो एक एक करके हम बात करेंगे। इसमें एलिजिबिलिटी दोस्तों क्वालिफिकेशन आपको बता दें, यदि आप जीडी यानी कि जनरल ड्यूटी में दोस्तों अप्लाई करना चाहते हैं तो आपका ट्वेल्व पास आपका होना चाहिए, यानी कि टेन प्लस टू आप सभी का होना चाहिए, वही बच्चे अप्लाई कर सकते हैं। तो आप सभी देख लो, यदि आपका ट्वेल्व पास है तो आप सभी जीडी में अप्लाई कर सकते हैं। और यदि आप दसवीं पास है यानी कि टेन पास आपने कर लिया है तो आप सभी डोमेस्टिक ब्रांच और यांत्रिक की वैकेंसी में अप्लाई कर सकते हैं दोनों में। दसवीं पास के लिए दोस्तों दोनों वैकेंसी आई है, आप सभी देख लो। और सबसे अच्छी बात दोस्तों इसमें यह है कि आप परसेंटेज अब कोई मैटर नहीं करने वाली है। जी मेरे भाइयों, बस आपका दसवीं और बारहवीं पास होना चाहिए, सबका एडमिट कार्ड आएगा इस बार, क्योंकि एग्ज़ाम जो होने वाला है वो ऑनलाइन होगा और ऑनलाइन एग्ज़ाम होगा तो मेरे भाइयों सबका एडमिट कार्ड आने वाला, चिंता ना करो। जैसे इस बार हुआ है डीबी में दोस्तों हाई परसेंट के हिसाब से एडमिट कार्ड आया है, लेकिन आने वाली भर्ती जो ये जो वैकेंसी आई है इनमें सबका एडमिट कार्ड आने वाला है, सभी आवेदन कर सकते हैं और सभी का एडमिट कार्ड आएगा। अब परसेंटेज अब कोई मान्य बात नहीं रही है दोस्तों, सबका एडमिट कार्ड आएगा, बस आपका दसवीं और बारहवीं पास होना चाहिए। अब बात करते हैं भाइयों मेन टॉपिक की। इसमें एज लिमिट यानी कि डीओबी क्राइटेरिया क्या होगा, क्या हम इन भर्ती में अप्लाई कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे, तो आपको बता दें, यदि आप आपको दिखा दें, यदि आप जीडी में अप्लाई करना चाहते हैं, जीडी या यांत्रिकी वैकेंसी में अप्लाई करना चाहते हैं तो आपका डीओबी 1 अगस्त 1999 से 31 जुलाई 2003 के बीच आपका होना चाहिए, यदि आप जीडी या यांत्रिक में अप्लाई करना चाहते हैं। और यदि आप डीबी डोमेस्टिक ब्रांच में अप्लाई करना चाहते हैं तो उसमें दोस्तों आपका डीओबी कितना होना चाहिए, 1 अक्टूबर 1999 से 30 सितंबर 2003 के बीच आपका डीओबी होना चाहिए। यदि इसके बीच आपका डीओबी आ रहा है, क्लियर देख लो, यदि आ रहा है दोस्तों आपका डीओबी तो आप सभी इन वाली भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं। सब कुछ सामने आपके है तो आप देख लेना। यदि आप दोस्तों नेविक जीडी या यांत्रिक की वैकेंसी में अप्लाई करना चाहते हैं तो आपका डीओबी क्राइटेरिया यह होना चाहिए, यानी कि इसके बीच होना चाहिए। और यदि आप डोमेस्टिक ब्रांच में अप्लाई करना चाहते हैं दसवीं पास से तो आपका डीओबी ये होना चाहिए। तो दोनों ही हमने आपको बता दिए, इसके बीच आपका डीओबी है, एज लिमिट है, तो आप सभी इन भर्ती में ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं, आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। तो साफ साफ आप देख लीजिए। और ये नोटिफिकेशन हमने टेलीग्राम पर डाल दिया है। यदि आपने भाइयों टेलीग्राम ज्वाइन नहीं कराया तो क्या कर रहे हो, प्लीज़ आपसे टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना, क्योंकि हम पल पल की जानकारी टेलीग्राम पर आपको बताते रहते हैं। टेलीग्राम पर आपको ये नोटिफिकेशन मिल जाएगा और टेलीग्राम का लिंक आपको नीचे दे दिया कमेंट बॉक्स में, वहाँ पर आपसे मिल जाएगा, ज्वाइन कर लेना मेरे भाइयों। सब कुछ जानकारी आपको टेलीग्राम पर हम देते रहते हैं पल पल की। तो इसके बीच आपका डीओबी होना चाहिए। दसवीं और बारहवीं पास के लिए ऑल इंडिया वैकेंसी किसी भी राज्य की हो आप अप्लाई कर सकते हैं। और आवेदन हमने आपको बता दिया कब से होने वाले हैं और लास्ट डेट हमने आपको बता चुके हैं। और दसवीं बारहवीं पास के लिए दोस्तों वैकेंसी आई है, किसी भी राज्य को अप्लाई कर सकते हैं मेरे भाइयों, चिंता करने की कोई बात नहीं है। इसके बीच आपका डीओबी होना चाहिए। तो दोस्तों आपके पास सुनहरा मौका है इंडियन कोस्ट गार्ड में जाने का। आपके लिए दोस्तों भर्ती आ चुकी है और सभी का एडमिट कार्ड आएगा। सबसे अच्छी बात तो ये दोस्तों ये है, और सभी अप्लाई कर पाएंगे और सभी का एडमिट कार्ड आने वाला है। जैसे इंडियन नेवी में होता है, एयरफोर्स में होता है, तो इंडियन कोस्ट गार्ड में भी दोस्तों ऐसे ही होने वाला है। तो आपके लिए दोस्तों सुनहरा मौका आ चुका है, हमने आपको बता दिया है। एंड सभी जानकारी आपको अगली वीडियो में देने वाले हैं, क्या-क्या होने वाला है। इस वीडियो में दोस्तों आपको अपडेट देना था, हमने आपको बता दिया। कोस्ट गार्ड में दोस्तों वैकेंसी आ चुकी है और आप देख लेना, नोटिफिकेशन आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगा और सभी जानकारी आपको अगली वीडियो में बता देंगे, चिंता न करें। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही था। यदि आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ। जय हिंद भाइयों।